बेटा आज 27 फरवरी है, मिस्टर मोदी जी कर्नाटक में होंगे। कर्नाटक में एक डिस्ट्रिक्ट है शिवमोगा, जिसको शिमोगा शिमोगा हम लोग कहते थे, शिमोगा शिवमोगा। तो कर्नाटक के शिवमोगा में एक नया एयरपोर्ट का इनॉग्रेशन मिस्टर मोदी आज करेंगे, या तो कर चुके होंगे या करेंगे। तो याद रखिएगा, ध्यान से देखिए, हवाई अड्डे का उद्घाटन आज, आज 27 तारीख है, 27 फरवरी मिस्टर मोदी कर्नाटक के शिवमोगा में इस नए एयरपोर्ट का उद्घाटन करने जा रहे हैं, जो लगभग छह सौ बासठ एकड़ की भूमि में फैला है। और यहां तमाम चीजें हैं, रनवे है, टर्मिनल बिल्डिंग है, पीटीसी टावर है, फायर स्टेशन बिल्डिंग है, टैक्सी वे है, एप्रॉन सिस्टम है, पेरिफेरल रोड बनाया गया। ठीक है, ये सब तो होता ही है। बस ये याद रखना है कि लेटेस्ट एयरपोर्ट इंडिया का कहां inaugurated हुआ, शिवमोगा, कर्नाटका। नेक्स्ट पे देखिए, ध्यान देना है, सभी रिफाइनरी में ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र लगाएगी आईओसी। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन भारत सरकार का एक पेट्रोलियम कंपनी है IOC, Indian Oil Corporation. Indian Oil Corporation के जितने भी रिफाइनरी वर्क हैं, रिफाइनरी सेंटर है, उस सब में अब ये ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र लगाएंगे, यानी ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट भी लगाएगा। और ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए कि आईओसी ने अपना लक्ष्य रखा है कि आईओसी 2046 तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करना चाहता है। तो आईओसी का लक्ष्य है 2046 तक, यानी कि आजादी के सौवीं जयंती से एक साल पहले हम नेट जीरो कार्बन इमिटिंग का लक्ष्य प्राप्त कर लें। इसीलिए हर प्लांट में जहां जहां इसकी रिफाइनरी है, ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट भी लगा रही है, और इससे ज्यादा कुछ नहीं। प्लस उसका यह भी एक टारगेट है कि उसकी जितनी रिफाइनरी है उसकी क्षमता जो भी है, कैपेसिटी ऑयल को रिफाइन करने की, जो 10.67 करोड़ टन सालाना पर पहुंचाएगी। ठीक है, अभी 2 लाख करोड़ रुपए इस पे खर्च करेगी। तो चलिए, ये दोनों आपने एक ही क्लिप में देख लिया। नेक्स्ट पे अब चलते हैं।